किसान भाइयों, भिंडी की खेती मुख्यतः दो सीजन में की जाती है। एक जो है खरीफ के मौसम में और दूसरा जो है जायद के मौसम में। खरीफ के मौसम में जब किसान भाई को लगाना होता है तो उसकी बुआई जो है, बीज की बुआई जो है जून जुलाई के महीने में की जाती है और जायद की मौसम जिसको ग्रीष्मकालीन मौसम भी कहते हैं, उसका लगाने का समय है फरवरी से लेकर अप्रैल के महीना तक किसान भाई लगाएँगे। लगाने के लिए जो है किसान भाई जो सबसे पहले खेत की तैयारी की बात अगर हम करें तो खेत को जो है एक पहली बार जो है उसको जो है पलटने वाली हल से जो है उसको जुताई करें। उसके बाद दो से तीन बार जो है मिट्टी को कल्टीवेटर या देशी हल से जो है जुताई करके मिट्टी को भुरभुरा बना लें और पाटा के सहारे से उसको जो है समतल करके और रीज फॉरो करके उसमें बीज की बुआई करें। किसान भाई खेत की अगर बात करें तो इसके लिए जो है इसकी खेती हर तरह के मिट्टी में की जा सकती है, लेकिन जो है चिकनी दोमट मिट्टी जिसमें जल धारण की क्षमता अच्छी हो, जीवाश्म की मात्रा अच्छी हो, उस तरह का जहाँ जल जमाव न हो, जल निकास की व्यवस्था हो, उस तरह की खेत की किसान भाई चुनाव करें। और इसको लगाने का तरीका होगा कि अगर आप ग्रीष्मकालीन में लगा रहे हैं तो लाइन से लाइन जो है आप जो है 40 सेंटीमीटर का दूरी रखें और पौधा से पौधा का दूरी जो है 25 से 30 सेंटीमीटर रखें। अगर इसको जो है आप बरसात के मौसम में लगाते हैं तो कतार से कतार की दूरी करीबन जो है 60 सेंटीमीटर रखें और पौध से पौध की दूरी है करीबन 45 सेंटीमीटर रखें। किसान भाई जब भी जो है आप बीज बुआई करते हैं तो बीज को निश्चित रूप से उसका उपचारित करें, उसका टीकाकरण करें, ताकि जो है आने वाले जो है फफूंद या अन्य बीमारियों से उसका रख रख रखाव हो सके। तो अगर बीज की अगर हम लोग टीकाकरण की बात करते हैं तो सबसे पहले जो है इसको हम लोग तीन भाग में बांटते हैं, एफ I R फंजीसाइड, उसके बाद इंसेक्टिसाइड, फिर राइजोबियम कल्चर। तो सबसे पहले जो है फंजीसाइड के लिए जो है आप लोग जो है बेविस्टिन जो है, जो कार्बेंडाजिम के नाम से आता है, दो ग्राम दवा को एक किलो बीज में जो है मिला के और उसको जो है उपचारित करें। उसके बाद जो है इमिडाक्लोप्रिड जो है इंसेक्टिसाइड जो है कीटनाशक है, उसको पाँच एम एल को एक किलो बीज में जो है उपचारित करें। उसके बाद जो है राइजोबियम कल्चर के लिए जो है आप जो जो है ट्राइकोडर्मा विरिडी जो है उसका जो है प्रयोग करें। तो इस तरह करने से जो है बीज में जो है आने वाली बीमारी और रोग से बचाव हो सकता है। किस्मों की अगर बात करें तो निश्चित रूप से किसान भाई को जो जब भी जो है भिंडी का बीज लगाएं तो किस्म का चुनाव निश्चित रूप से करें, वैसे संस्थान वैसे जगह से ले जहाँ पे विश्वसनीयता हो। हमारे अनुसंधान केंद्र जो है जो है भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र से जो है पूसा से जो है कुछ किस्मों का विकास किया गया है जो रोग रोधी भी है और अच्छी उत्पादन देने वाला है। जैसे अगर हम बात करें तो पूसा महाकाली, ये जो है भिंडी की एक किस्म है जो येलो वेन मोजाइक वायरस, जिसको वाई वी एम भी कहते हैं, उस बीमारी से प्रतिरोधी किस्म है। इसको लगाने से ये बीमारी नहीं आता है, तो किस्म किसान भाई जो है इसका भी चुनाव चुनाव कर सकते हैं। पूसा श्रावणी जो है वो भी जो है हमारा अनुसंधान, भारतीय अनुसंधान संस्थान जो है दिल्ली से विकसित की गई किस्म है, उसको भी किसान लगा सकते हैं। इसके अलावा जो है भारतीय बागवानी अनुसंधान संस्थान बैंगलोर से जो है कुछ किस्मों का विकास किया गया है, जिसमें अर्का अनामिका जो है वाई वी एम बी से प्रतिरोधी किस्म है और इसका जो है पौध का जो लंबाई जो है करीबन सौ से 120 सेंटीमीटर लंबा होता है और इसमें जो है शाखाएं काफ़ी ज़्यादा आती है और इसका जो है फल का जो है लंबाई जो है करीबन 9 से 10 सेंटीमीटर होता है। तो किसान भाई जो है अर्का अनामिका भी का कभी चुनाव कर सकते हैं। किस्मों में अर्का अभय का भी चुनाव कर सकते हैं। ये भी जो है रोगरोधी किस्म है। वाई वी एम बी जो है येलो वेन मोजाइक वायरस जो है सबसे खतरनाक बीमारी जो भिंडी में आता है, उससे जो है सहनशील किस्म है। इसके अलावा जो है भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान वाराणसी से जो है कुछ किस्मों का विकास किया गया है, जिसमें काशी अगेती जो अगात किस्म है और बीज बुआई से 40 से 45 दिन में दिन में जो है इसका फलन, इसकी तुड़ाई की जा सकती है और पौध की लंबाई करीबन जो है 60 से पैंसठ सेंटीमीटर होता है और ये जो है हल्का हरा रंग का होता है। तो किसान भाई जो है इस इस किस्म का भी चुनाव कर सकते हैं। उसके अलावा जो है आप जो है काशी चमन जो कि जो है भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान वाराणसी से विकसित की गई किस्म है। ये जो है दोनों सीजन के लिए उपयुक्त है, ग्रीष्मकालीन के लिए भी और वर्षाकालीन के लिए भी उपयुक्त है। और ये जो है येलो वेन मोजाइक वायरस जो इससे जो है प्रतिरोधी किस्म है, तो किसान भाई जो है इसका भी चुनाव कर सकते हैं।